आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
हाँ जी, देखिए यहाँ क्वेश्चन दिया गया है, if a shape is completely bounded by plane faces, what is the least number of faces it may have. ठीक है, कहा जा रहा है कि अगर एक शेप है वो कंप्लीटली बाउंड किया गया है प्लेन फेसेस से, तो कितने कम से कम नंबर ऑफ फेसेस इसमें होंगे। ठीक है, तो यहाँ मैं लिख देता हूँ a solid, a solid is completely, a solid is completely bounded by, bounded by plane faces, it has at least, it has at least कम से कम 4 planes, कम से कम 4 planes होंगे that can form, that can form to enclose a solid, to enclose a solid. एक सॉलिड को एनक्लोज करने के लिए कम से कम कितने फेस चाहिए? 4 चाहिए। जैसे मैं एक प्रिज्म का एग्जांपल ले लेता हूँ और पॉलीहेड्रॉन या आप कह सकते हो कि ट्रायंगुलर पिरामिड का भी एग्जांपल ले लेता हूँ। ठीक है, तो दो पॉलीगोनल फेसेस हैं, ठीक है, और इनके वर्टिसेस को मैं कनेक्ट करता हूँ तो ये बन गया ट्रायंगुलर प्रिज्म। और इसमें टोटल कितने फेस होंगे, ठीक है, ये हमें देखना होगा। देखिए ये दो तो पॉलीगन ही हो गए, टॉप बॉटम, एक लेफ्ट साइड में, एक राइट साइड में और एक नीचे। कितने फेसेस हैं इसमें? 5। ठीक है, तो ये तो प्रिज्म की बात हो गई। ठीक है, दो इक्वल होते हैं, बाकी दो इक्वल सिमिलर फेस तो होते ही होते हैं इसमें। ठीक है, लेकिन सबसे कम, जैसे एटलीस्ट कम से कम कितना होना चाहिए, तो वो होता है आपका पिरामिड में। ठीक है, जैसे ये हमारा पिरामिड है, ध्यान से देखिएगा, ट्रायंगुलर पिरामिड आप बोलोगे इसे। ठीक है, इस ट्रायंगुलर पिरामिड में ये ट्रायंगल है और इसके सभी वर्टिसेस को हम कनेक्ट कर देते हैं। ठीक है, पहले इस वर्टेक्स को कनेक्ट किया, फिर ये, फिर ये कनेक्ट हुआ, ये बन गया ट्रायंगुलर।
ट्रायंगुलर पिरामिड, ठीक है, कितने फेसेस होंगे, कितने वर्टिसेस हैं, एजेस कितनी, एजेस तो जो उसको कनेक्ट कर रही है वो सारी एजेस हैं, वर्टिसेस को इस पॉइंट के साथ जो कनेक्ट कर रही हैं, तो टोटल एजेस कितनी है, सिक्स है, वर्टिसेस कितने हैं, फोर है, फेसेस कितने हैं, वन टू, एक ये फेस है, थ्री, और एक बिल्कुल बैक साइड है, फोर। तो मिनिमम कितने होंगे, फोर होंगे। तो यही इसका आंसर है। सो आई होप कि आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।